आज खास वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। मान लो आप कोई भी वीडियो कन्वर्ट करना चाहते हो अपने पीसी के अंदर, जैसे hd है उसको mp4 में कन्वर्ट करना चाहते हो या उसे भी लो क्वालिटी के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हो। यदि आप किसी भी कन्वर्टर से उस क्वालिटी को कन्वर्ट करते हो तो क्वालिटी लो हो जाती है। लेकिन मैं आज आपको एक ऐसा सॉफ्टवेयर बताने वाला हूँ जिसकी वजह से आप अपने hd वीडियो जो भी जितने भी वीडियो हैं उनको आप कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन आपको क्वालिटी वही मिलेगी। और एक सबसे बेनिफिट फ़ायदा आपको उस ऐप का ये होगा कि आप उस ऐप को इंस्टॉल करोगे और उससे कोई भी और कंपोज करने से आपकी जो वीडियो क्वालिटी है वो वैसी ही रहेगी जैसे आपको hd के अंदर रहती है। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ये मिलेगा कि उस ऐप को सॉफ्टवेयर है उसको आप इंस्टॉलेशन करोगे अपने पीसी के अंदर तो आपका जो हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क ड्राइव जितना भी फुल हो चुका है उसके थोड़ा बहुत स्पेस भी बन जाएगा और आपको क्वालिटी वही सेम टू सेम मिलेगी जो hd के अंदर आपको मिलती है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं सत्यपाल शर्मा TECHNICAL DOSTINDIA के चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। तो चलिए सॉफ्टवेयर के बारे में जानते हैं। तो हार्ड डिस्क ड्राइव बड़े-बड़े वीडियो hd क्वालिटी के होने के कारण आपका हार्ड डिस्क ड्राइव है वो काफ़ी फुल हो जाता है और आपको काफ़ी स्पेस चाहिए होता है। आज के टाइम में स्पेस किसको नहीं चाहिए। तो मैं आज आपको ऐसा सॉफ्टवेयर बताने वाला हूं जिससे आप वीडियो कंपोज करने के साथ-साथ आप वीडियो को कन्वर्ट भी कर सकते हो, और हाँ, वो भी बिल्कुल फ्री। तो आप YouTube पे ऐसे बहुत सारे वीडियो देखोगे लेकिन उसमें आपको पेड सॉफ्टवेयर मिलेगा। यदि आप उसे पेड नहीं करते हो तो वीडियो कंपोज करोगे या एडिट करोगे तब स्क्रीन पे उसका ऐड आएगा। तो मैं आज आपको ऐसा सॉफ्टवेयर बताने वाला हूं जो बिल्कुल फ्री है और इसे आप फाइल कंपोज यानी आपकी hd फाइल एक जीबी की है तो आप उसको कम से कम 500 एमबी तक ला सकते हो, यानी हाफ कर सकते हो और उससे भी कम कर सकते हो। तो चलिए स्क्रीन के ऊपर क्या सॉफ्टवेयर है, कैसे डाउनलोड करना है, पूरी डिटेल मैं आपको बताऊंगा और कन्वर्ट भी आपको कैसे करना है। तो चलिए स्क्रीन के ऊपर दिखाते हैं आपको क्या सॉफ्टवेयर है।
तो दोस्तों, मैं जो आपको सॉफ्टवेयर बताने वाला हूँ वो एक तो बिल्कुल फ्री है, आपको किसी भी प्रकार का पैसा है वो पे नहीं करना पड़ेगा और बहुत ही आसानी तरीके से आप अपनी फाइल को है वो कंपोज कर सकते हो। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधे वीडियो की बात करते हैं। सबसे पहले आप अपने पीसी का या लैपटॉप के अंदर सबसे पहले गूगल ब्राउज़र है वो ओपन कीजिए और वहाँ पे आपको लिखना है, ब्राउज़र पे जाके आपको सिंपल सा लिखना है हैंड ब्रेक, और हैंड ब्रेक करके आपको सर्च कर देना है। और जो सबसे फर्स्ट में सबसे ऊपर जो लिंक आ रहा है, आपको वेबसाइट नज़र आ रही है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ से बहुत ही आसानी तरीके से इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड पे आप करोगे तो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगी, ज़्यादा भी नहीं है, 12 या 13 एमबी की फ़ाइल है। अब मैं इसको डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पीसी के अंदर ऑलरेडी डाउनलोड डाउनलोड किया हुआ है, तो आप इसे डाउनलोड कर लेना और करने के बाद में आप इसे रन करके इंस्टॉलेशन कर लेना। तो जैसे ही आप रन करके इसे इंस्टॉलेशन करोगे तो डेस्कटॉप पर आपको इस टाइप का एक लोगो नज़र आएगा। तो चलिए मैं आपको एक फ़ाइल है वो कंपोज करके दिखा देता हूँ, और कंपोज करने के साथ साथ आप इससे वीडियो, जो भी आपका वीडियो है, hd है या जो भी क्वालिटी के अंदर है, आप उसे बहुत ही आसानी से इजी तरीके से इससे आप उसे कंपोज कर सकते हो, जिससे आपकी एमबी है वो कम वेस्ट हो। तो चलिए देखते हैं, मैं आपको एक फ़ाइल है वो कंपोज करके दिखाता हूँ। जैसे ये मेरा वाला वीडियो है, ये कितने एमबी का है आप खुद देख रहे हो, 400 एमबी का है, ठीक है। तो मैं इसके अंदर सबसे पहले ओपन करता हूँ और इस फाइल को अंदर ले आता हूँ। इसके जैसे ही मैं इस फाइल को ले आऊँ, आपको सारी क्वालिटी यहाँ पे नज़र आ जाएगी, आपको दिख ही रहा है। इनमें से आप जो भी अपनी क्वालिटी के हिसाब से आपको जो भी फॉर्मेट करना है, कन्वर्ट करना चाहते हो, तो यदि फाइल को कंपोज करना चाहते हो तो चलिए मैं आपको कंपोज करना भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले mp4 format रखना है, वेब पे ओके करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे आके देखना है, इसको देख लेना, सब ऑटोमेटिक पे रखना है और ये जितना दिया गया है उतना रखना है। फिर आना है फ़िल्टर पे, फ़िल्टर पे हमें कुछ नहीं करना है और वीडियो पे आना है। ध्यान रहे वीडियो यहाँ पे जो आपको क्वालिटी नज़र आ रही है वो 22 या 21 रख सकते हो आप, ठीक है। मिनिमम 18 या 20 के बीच में रखना है, वो डिफ़िकल्ट है, और आप इसके बीच में भी कम से कम 20 से 23 के बीच में रखना है। यदि इससे ज़्यादा आप कर दोगे तो आपकी फ़ाइल है वो मतलब जीबियों में चली जाएगी, तो ये ध्यान रहे विशेष करके। तो आप इसको जैसा है वैसा सेव करके रख देना है। अब मैं इस फाइल को है वो कन्वर्ट करूँगा, तो इनमें से भी आप जो भी अपनी क्वालिटी करना चाहो और भी बहुत सारे फंक्शन आपको मिल जाएंगे। यदि आप एक क्वालिटी को सीधा फिक्स करना चाहो तो आप यहाँ पे उसको ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। यहाँ से ऐड कर लोगे तो ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आप एक वीडियो आपको कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। कितने एमबी का था वो तो आपने देख ही लिया, 400 कुछ एमबी का था। तो ये वीडियो है वो मेरा 720 के अंदर बना हुआ है, तो मैं इसी के अंदर आपको है वो कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। तो चलिए देखते हैं, मैं इसको यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ और ये जहाँ सेव होगा वो फाइल भी इसमें दे रखी है कहाँ सेव होने वाला है। तो मैं चलो डेस्कटॉप पे अपने वाले वीडियो में ही सेव करता हूँ। दोस्तों मैं आ जाता हूँ डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे आने के बाद मैं इस फोल्डर में आता हूँ और इसको नाम दे देता हूँ कंपोज या वन टू अलग नाम दे देता हूँ, फोर दे देता हूँ और इसको यहाँ पे सेव कर देता हूँ। सेव आप अपने हिसाब से किसी भी फोल्डर में कर सकते हो। और अब मैं यहाँ से आपको स्टार्ट कर देता हूँ। अब स्टार्ट करने में ये जितना टाइम लेगा उतना टाइम लेगा, दो मिनट चार मिनट जितना भी लेगा उतना लेगा। अभी भी हो रही है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा ये। बड़ी फाइल होगी तो ज़्यादा टाइम भी ले सकता है। ये अपना हो गया कन्वर्ट। अब मैं जाके वहाँ पे उसको चेक करता हूँ कितने का है। तो कौन सा था, ये वाला था ना, ये देखिए कितना हो गया, पंद्रह पॉइंट पाँच एम बी का हो गया। और यही वाला वीडियो आप यहाँ देखोगे कितने का है, चार सौ बत्तीस एम बी का है। और क्वालिटी में भी कोई फ़र्क नहीं है, सेम क्वालिटी मिलेगी आपको जो आपकी क्वालिटी पहले थी। और आप उसको कन्वर्ट भी कर सकते हो hd को, या एक हज़ार अस्सी है आपकी तो उसको आप सात सौ बीस में कर सकते हो, चार सौ अस्सी में कर सकते हो, एक सौ चौवालीस में कर सकते हो, जैसे आप कन्वर्ट करना चाहो वैसे कन्वर्ट कर सकते हो। और इस, इसका कोई भी आपके लिए चार्ज नहीं है, फ्री एकदम, कोई चार्ज नहीं है। तो जाइए जाके डाउनलोड कीजिए और वीडियो के अंत में मैं आपको इसका लिंक भी दे दूंगा जिससे आप बहुत ही आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हो।
तो कैसा लगा वीडियो दोस्तों आपको? आपको नॉलेज मिल रहा है, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो एक लाइक तो बनता है। यदि मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।